तो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग अपने जावा के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं और आज हम सीखने वाले हैं कि हम लोग किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट किस तरह से बनाते हैं, ऑब्जेक्ट क्या होते हैं। तो अपने पिछले वीडियो में हमने देखिए क्लास को डिटेल में समझा था कि क्लास क्या होती है। हम क्लास के अंदर जो ये मेंबर वेरिएबल्स बनाते हैं उनको हम प्राइवेट बनाते हैं और हम लोग कुछ फंक्शंस भी बनाते हैं जिनका यूज़ करके हम लोग इस वेरिएबल्स में वैल्यू को रखते हैं। तो इनको हमने देखा था कि हम लोग इनको हमेशा प्राइवेट बनाते हैं और फंक्शन को हमेशा पब्लिक बनाते हैं, क्योंकि जो ऊप्स का कॉन्सेप्ट होता है, ऊप्स यही कहता है कि जो ये मेंबर वेरिएबल्स हैं, इंस्टेंस वेरिएबल हैं, इनमें जो चेंज होना चाहिए वो फंक्शन के माध्यम से ही होना चाहिए था, है ना। तो अगर हमारे पास एक हमने स्टूडेंट क्लास बनाई है, इसका मतलब हमने स्टूडेंट एक डेटा टाइप बना दिया है जो कि एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। और जब भी मैं इस स्टूडेंट का यूज करके वेरिएबल्स बनाऊंगा, ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, तो उस ऑब्जेक्ट के अंदर ये चार इंस्टेंस वेरिएबल होंगे। तो जैसे अगर मैं स्टूडेंट क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाऊं तो उसके अंदर ये roll number, name, address, fee, ये चार इंस्टेंस वेरिएबल होंगे। तो ये पूरा पूरा एक जो ऑब्जेक्ट हमने बनाया ये एक स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को रख सकता है। उसके बाद हमने देखा था कि अगर हमारे पास स्टूडेंट क्लास है और अगर मैं इस स्टूडेंट क्लास के ऑब्जेक्ट बनाना चाहता हूं तो उसके लिए हमने क्या किया था, हमने एक स्टूडेंट टेस्ट नाम से क्लास बनाई थी। हम अपने प्रोग्राम में कई सारी क्लास बना सकते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि ये जो हमने क्लास बनाई तो अब इसका ऑब्जेक्ट मुझे बनाना है, तो हम इसका ऑब्जेक्ट चाहे तो इसी क्लास के अंदर बनाएं या किसी दूसरी क्लास के अंदर बनाएं। तो हमने यहाँ पर एक टेस्ट नाम से क्लास बनाई थी और इसके अंदर हमने सीखा था कि अगर हम स्टूडेंट क्लास का ऑब्जेक्ट बना लें जो कि जिसकी जो मेमोरी स्ट्रक्चर होगा वो कुछ इस तरह से होगा, तो इन वेरिएबल्स में अगर हमें वैल्यू को रखना है तो हम इस स्टूडेंट टेस्ट क्लास के अंदर इस क्लास के जो पब्लिक फंक्शंस हैं उनको कॉल करेंगे और इस, इस फन, इन फंक्शन में कुछ इस तरह से कोडिंग करेंगे कि जो हम वैल्यू रखना चाहते हैं इन मेंबर्स इंस्टेंस वेरिएबल्स में वो वैल्यू यहाँ पर पहुँच जाए, है ना। उसके बाद थोड़ा सा हमने पैकेज का कॉन्सेप्ट सीखा था। पैकेज क्या होते हैं, पैकेज क्या होते हैं बेसिकली वो कलेक्शन ऑफ क्लासें होती हैं, उनमें कई सारी, हम एक पैकेज में कई सारी क्लास बना सकते हैं। तो ये जो हमने देखा था कि हम जो एक्सेस स्पेसिफायर यूज करते हैं पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड, ये हम जो मेंबर वेरिएबल्स के साथ में यूज करते हैं, तो इन मेंबर वेरिएबल्स को हम क्लास के बाहर एक्सेस कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये एक्सेस स्पेसिफायर डिफाइन करते हैं। इन वेरिएबल्स को हम इस क्लास के अंदर कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, इस क्लास के अंदर इन वेरिएबल को हम एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन इन वेरिएबल्स को अगर मैं इन वेरिएबल्स को मतलब अगर मैं इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊं तो उस ऑब्जेक्ट के अंदर जो ये मेंबर्स इंस्टेंसेस हैं इनको मैं उस क्लास के अंदर, जिस क्लास के अंदर हमने ऑब्जेक्ट बनाया उस क्लास के अंदर हम इन वेरिएबल्स में से किन किन चीज़ों को एक्सेस कर पाएंगे वो ये पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड बताते हैं।
समझ में आया? जो ये यहाँ पर इंस्टेंस वेरिएबल हमने बनाए हैं, इनको हम इस क्लास के अंदर कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन हमारे पास अगर कोई दूसरी क्लास हो, उस क्लास के अंदर जैसे यहाँ पर स्टूडेंट टेस्ट है, तो इस क्लास के अंदर अगर मैं स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट बनाऊं तो उस ऑब्जेक्ट के अंदर ये सारे वेरिएबल्स होंगे। तो इस क्लास के अंदर इन वेरिएबल्स में से वो कौन-कौन से हैं जिनको मैं एक्सेस कर सकता हूं इस क्लास के अंदर, वो डिपेंड करता है कि आपने कौन सा एक्सेस स्पेसिफायर इन वेरिएबल्स को बनाते समय यूज किया है। अगर प्राइवेट है तो इनको हम बाहर कभी भी एक्सेस नहीं कर पाएंगे, और इसीलिए हमने देखा था कि हम लोग फंक्शंस वगैरह बनाते हैं, इस तरह से हमने सीखा था। आज हम लोग चलिए सीखते हैं कि हम लोग, हमें इस स्टूडेंट का अगर इंफॉर्मेशन रखना है तो हमने क्लास तो बना ली जो हमारे स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकता है, लेकिन अब मुझे इसका एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो हम लोग सीखते हैं कि अगर हमारे पास कोई क्लास हो तो उस क्लास का यूज़ करके हम लोग किस तरह से ऑब्जेक्ट इस तरह से बनाएंगे। तो उसको समझने के लिए हमने नीचे यहाँ पर डायग्राम बनाया है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर सी प्लस प्लस की बात कर लेता हूँ, क्योंकि सी प्लस प्लस में भी क्लास का कॉन्सेप्ट है, तो आई होप कि आपको सी प्लस प्लस आती होगी, नहीं भी आती तो भी कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपके पास कोई स्टूडेंट क्लास है तो सी प्लस प्लस में आप लिखते थे स्टूडेंट एस वन, तो इस तरह लिखने से एस एस वन ऑब्जेक्ट बन जाता था। और इस एस वन ऑब्जेक्ट के बनने से, क्योंकि ये एक ऑब्जेक्ट है जिसको हमने क्लास की सहायता से बनाया है, तो उसके अंदर वो सारे मेंबर्स वेरिएबल होंगे, इंस्टेंस वेरिएबल होंगे। तो इस तरह से जब आप लिखते थे क्लास का नाम और वेरिएबल का नाम, मतलब ऑब्जेक्ट का नाम, तो एक ऑब्जेक्ट बन जाता था, है ना। ये कुछ उसी तरह से है जैसे अगर आपको इंटीजर टाइप का वेरिएबल बनाना है तो आप लिखेंगे इंट एक्स। तो आपने कैसे बनाया एक्स को, आपने डेटा टाइप लिखा और वेरिएबल का नाम लिख दिया, तो एक्स एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल बन गया। उसी तरह से सी प्लस प्लस में आप स्टूडेंट यानी कि क्लास का नाम लिखिए और, और ऑब्जेक्ट का नाम लिख दीजिए, तो एक ऑब्जेक्ट आपका इस तरह से बन जाता था, है ना। तो ये हम लोग इस तरह से भी ऑब्जेक्ट को बना सकते थे सी प्लस प्लस में। दूसरा जो मेथड हुआ करता था सी प्लस प्लस में ऑब्जेक्ट को बनाने का, वो डायनेमिकली हुआ करता था, जिसको हम लोग न्यू की सहायता से बनाते थे। तो हम लोग लिखते थे न्यू और क्लास का नाम लिख करके इस तरह से वेरिएबल्स, अ, बनाते थे, ऑब्जेक्ट्स बनाते थे। तो ये क्योंकि डायनेमिकली हमने ऑब्जेक्ट बनाया है तो इस ऑब्जेक्ट का कोई नाम नहीं होता था, और इसीलिए ये न्यू क्या करता है कि एक ऑब्जेक्ट डायनेमिकली बनाएगा, उसका एड्रेस रिटर्न करेगा, और अगर एड्रेस रिटर्न करेगा तो इसलिए हमने स्टूडेंट टाइप का एक पॉइंटर बना लिया है पी, जिसमें इस ऑब्जेक्ट का एड्रेस स्टोर हो जाएगा, है ना। हमें बहुत अच्छी तरह से बात पता है कि जब भी हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उनका कुछ ना कुछ एड्रेस होता है। एड्रेस मतलब मेमोरी में वो लोकेशन जहां पर उनको जगह मिल रही है। तो ये जो 1000 एड्रेस यहाँ पर इस एस वन का है, और जब हमने ये दूसरा ऑब्जेक्ट डायनेमिकली बनाया तो इसका कुछ नाम नहीं होगा इस बार, लेकिन इसका कुछ ना कुछ एड्रेस जरूर होगा। तो ये एड्रेस कहाँ पर स्टोर हो जाएगा, इस पॉइंटर पी में हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग ऑब्जेक्ट बनाते थे डायनेमिकली, है ना। और ये ऑब्जेक्ट बनाने के बाद और जो ये इसके अंदर इंस्टेंस हैं, यानी कि रोल नंबर है, नेम है, एड्रेस है, फी है, इनको हम लोग किस तरह से एक्सेस करते थे। अब एस वन के अंदर के जो है इंस्टेंस उनको मुझे एक्सेस करना है, तो अगर हम लोग लिखते थे S one dot roll number, तो एस वन के अंदर जो रोल नंबर है उसको मैं एक्सेस कर रहा हूँ, है ना। अगर हमें नेम को एक्सेस करना होता था तो हम लोग लिखते थे एस वन डॉट नेम, तो नेम को हमने एक्सेस कर लिया। S one dot address, address को हमने एक्सेस कर लिया, एस वन डॉट फी। इस तरह से हम लोग डॉट ऑपरेटर लगा करके यूज, डॉट ऑपरेटर लगा करके इन इंस्टेंस को जो भी मेंबर्स हैं उनको हम लोग एक्सेस किया करते थे डॉट ऑपरेटर लगा के। और जब हम लोग पॉइंटर के केस में यूज करते थे तो आपको याद होगा हम लोग एरो ऑपरेटर का यूज करते थे। हम लोग लिखते थे, लिखते थे पी एरो रोल नंबर, हम लोग लिखते थे पी एरो नेम, इस तरह से हम लोग लिखते थे पी एरो एड्रेस, हम लोग लिखते थे क्या पी एरो फी। तो इस तरह से अगर आपने सी प्लस प्लस देखी है तो आपको बहुत अच्छी तरह से पता होगा, और अगर आपने सी प्लस प्लस नहीं पढ़ी है तो मैं ज़रूर रिकमेंड करूंगा आप पढ़ लो, मेरे चैनल पर आओ और यहाँ पर 109 वीडियोस की एक प्लेलिस्ट है, इसको एक्सेस करो। ये कोर्स सी प्लस प्लस में आपको गारंटीड मास्टर बनाएगा, ओके, ठीक है, गारंटीड मास्टर कोर्स आपको बनाएगा। और अगर आपने सी प्लस पढ़ लिया तो जावा पढ़ना बहुत आसान है। और फिर यहाँ पर देखिए हमने वही काम किया है जावा में। अब ये तो हमने बात किया कि सी प्लस प्लस में किस तरह से ऑब्जेक्ट्स को बनाते हैं, है ना। अब हम लोग बात करते हैं कि जावा में हम लोग एक्चुअली किस तरह से ऑब्जेक्ट को बनाते हैं। तो ध्यान रखना, जावा में ऑब्जेक्ट्स हमेशा डायनेमिकली बनते हैं। जो यहाँ पर ये हमने ऑब्जेक्ट बनाया, ये क्या होता था एग्जाम्पल, ये एस एम ए का एग्जाम्पल होता था, स्टेटिक मेमोरी एलोकेशन। और ये वाला जो एग्जाम्पल था वो D M A, dynamic memory allocation. तो जावा में हमेशा ऑब्जेक्ट डायनेमिकली ही बनते हैं, यानी कि ऐसे ही बिल्कुल सेम तरह से ऑब्जेक्ट हम लोग क्या करेंगे, जावा में बनाएंगे। लेकिन जावा में ये पॉइंटर का कॉन्सेप्ट नहीं होता है, जावा में रेफरेंस वेरिएबल का कॉन्सेप्ट होता है। क्या होता है? रेफरेंस वेरिएबल का कॉन्सेप्ट। तो जैसे आप यहाँ पर पॉइंटर बना करके इसका एड्रेस रखते थे पी में, और फिर पी का यूज करके, पॉइंटर का यूज करके आप इन मेंबर्स को एक्सेस करते थे, उसी तरह से जावा में भी आप क्या करोगे, पॉइंटर नहीं बनाओगे। जावा में पॉइंटर का कॉन्सेप्ट नहीं होता है, रेफरेंस का कॉन्सेप्ट होता है। तो आप क्या कर रहे हो यहाँ पर, यहाँ पर आप डायनेमिकली एक ऑब्जेक्ट बना रहे हो जिसका कुछ नाम नहीं होगा। तो इस तरह से समझो कि एक डायनेमिकली आपने ऑब्जेक्ट बनाया और इसका जो रेफरेंस है, रेफरेंस मतलब एड्रेस ही होता है, और इसका जो रेफरेंस है वो कहाँ चला गया, इस पी में चला गया, इस तरह से, इस तरह से पी में चला गया। तो पी क्या है, पी यहां पर एक रेफरेंस वेरिएबल है जो इस ऑब्जेक्ट को रिफर कर रहा है। तो आप जावा में किस तरह से ऑब्जेक्ट बनाएंगे, आप लिखेंगे स्टूडेंट पी। पी यहाँ पर एक रेफरेंस वेरिएबल है, ये पॉइंटर नहीं है, रेफरेंस है। और न्यू स्टूडेंट लिख करके आप एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो इस ऑब्जेक्ट का जो रेफरेंस होगा वो इस पी में चला जाएगा जो आपने यहाँ पर रेफरेंस वेरिएबल बनाया है, है ना। तो अब अगर आपको इस रेफरेंस यानी पी को यूज करके इन मेंबर्स को एक्सेस करना है तो कैसे करोगे? देखिए ये पहली बात पॉइंटर नहीं है, और रेफरेंस मतलब ऑब्जेक्ट ही होता है। रेफरेंस मतलब क्या होता है? ऑब्जेक्ट। अगर आपने सी प्लस प्लस में रेफरेंस वेरिएबल का कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो जब भी हम लोग रेफरेंस लिखते थे, जैसे मान लीजिए हम लोगों ने y में x का रेफरेंस रख दिया, तो अगर हम लोगों ने y में x का रेफरेंस रख दिया तो y लिखना, तो सी प्लस प्लस में y लिखना x लिखने के बराबर होता था, क्योंकि y में x का रेफरेंस है। तो यहाँ पर सिंटेक्स आप मत देखिए, सिंटेक्स थोड़ा सा चेंज था। तो यहाँ पर भी आपने क्योंकि इस ऑब्जेक्ट का रेफरेंस p में रख दिया है तो p ही, p लिखना ये ऑब्जेक्ट लिखने के बराबर है। तो अब आप बताओ कि p का यूज करके आप इन मेंबर्स को एक्सेस करना चाहते हो तो क्या यूज करोगे आप? डॉट ऑपरेटर यूज करोगे कि एरो ऑपरेटर यूज करोगे? डॉट ऑपरेटर यूज करोगे, जैसे हमने यहाँ पर सी प्लस प्लस में किया था। ये देखिए ये ऑब्जेक्ट है, और अगर ऑब्जेक्ट का यूज करके हम लोग मेंबर्स को एक्सेस करते हैं तो डॉट लगाते हैं। यहाँ पर जो हमने डायग्राम बनाया है इसको आप देख के कंफ्यूज मत होना, है ना। P में क्योंकि इसका एड्रेस है इस ऑब्जेक्ट का, तो P लिखना ऑब्जेक्ट लिखने के बराबर है। ऑब्जेक्ट मान लो आप P को ही मान लो कि वो ऑब्जेक्ट है। एक्चुअल में P क्या है? रेफरेंस है, जिसमें इस ऑब्जेक्ट का रेफरेंस है। तो P, P को ही आप ऑब्जेक्ट मान लो, और अगर आपने P को ऑब्जेक्ट मान लिया तो मेंबर्स को आप किस तरह से एक्सेस करोगे? डॉट ऑपरेटर लगा के आप लिखोगे P डॉट रोल नंबर, इस तरह से आप लिखोगे P डॉट नेम, आप लिखोगे P डॉट एड्रेस, आप लिखोगे P डॉट फी। इस तरह से डॉट ऑपरेटर लगा करके मेंबर्स को आप क्या करोगे? एक्सेस करोगे। तो जावा में आपने सीखा कि हम लोग किस तरह से objects बनाते हैं और ऑब्जेक्ट का यूज करके जो भी मेंबर्स हैं उनको हम लोग किस तरह से एक्सेस करते हैं। किस तरह से एक्सेस करेंगे? ऑब्जेक्ट का नाम अलोंग विथ डॉट ऑपरेटर, उसके बाद मेंबर्स के नाम। तो ये हमने देखा कि वेरिएबल्स को किस तरह से एक्सेस करते हैं। हमारे पास फंक्शन हो तो फंक्शन को भी हम लोग डॉट ऑपरेटर लगा करके ही एक्सेस करेंगे। किसी भी क्लास के अंदर ये वेरिएबल्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं इंस्टेंस वेरिएबल। वेरिएबल दो टाइप के होते हैं जिसको हम आगे देखेंगे। अभी के लिए हम लोग वेरिएबल्स को भी डॉट ऑपरेटर लगा के यूज एक्सेस करेंगे और फंक्शन को भी हम लोग डॉट ऑपरेटर लगा करके ही एक्सेस करेंगे। जैसे जो यहाँ पर हमने क्लास बनाई है, ये फन वन है, ये फन वन फंक्शन है। तो अगर हमें इस फन वन को एक्सेस करना है तो हम लोग कैसे एक्सेस करेंगे? हम लोग लिखेंगे पी डॉट, इस तरह से फन वन को हम लोग एक्सेस करेंगे, है ना। तो अभी आपने देखा कि हम लोग किस तरह से ऑब्जेक्ट बनाएंगे और ऑब्जेक्ट का यूज करके हम लोग किस तरह से वेरिएबल को एक्सेस करते हैं।
समझ में बात आपको आई? लेकिन आप बताइए, अगर हमने सपोज ये वाला ऑब्जेक्ट इस स्टूडेंट क्लास के अंदर बनाया है तो क्या इस ये वाला जो वेरिएबल है, मैं इस फंक्शन को अभी हटाता हूं, आप जब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना। मान लीजिए ये वाला जो वेरिएबल्स है, ये वाला जो पी वेरिएबल है, इसको हमने इस क्लास के अंदर बनाया है। अब आप ध्यान से देखो, क्या मैं इस क्लास के अंदर पी डॉट करके इस तरह से चीज़ों को एक्सेस कर सकता हूं? नहीं कर सकता, क्योंकि ये जो रोल नंबर, नेम, एड्रेस हैं, ये सब के सब यहाँ पर प्राइवेट हैं। अगर इनमें से कोई चीज़ पब्लिक होती तो मैं यहाँ से बड़े आराम से एक्सेस कर लेता। तो जो ये चीज़ें हमने बताई आप तभी कर पाओगे जब इसके अंदर जो ये बने मेंबर्स हैं वो पब्लिक हों, है ना। यही तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए क्या होता है कि जब आपने ये क्लास बनाई तो इसके अंदर जो आपने ये मेंबर्स बनाए हैं ये आपने प्राइवेट बनाए हैं, तो इनको आप बाहर से डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस नहीं कर सकते। और इसीलिए तो हमने फंक्शन बनाए थे, इसीलिए तो हमने यहाँ पर क्या किया था, फंक्शन बनाया था। तो हम लोग फंक्शन को एक्सेस करेंगे। अगर इनमें से कोई भी चीज़, जैसे यहाँ पर मान लीजिए ये वाली चीज़ें रोल नंबर जो है ये प्राइवेट ना होकर पब्लिक होती, तो आप यहाँ से पी डॉट रोल नंबर लगा के इस रोल नंबर में वैल्यू को रख देते, है ना। ये हमने आपको जनरल टर्म में बताया है कि अगर आपको मेंबर वेरिएबल को एक्सेस करना है तो कैसे एक्सेस करोगे। अगर वो एक्सेसिबल हैं तब आप डॉट ऑपरेटर लगा के एक्सेस करोगे, है ना। तो अभी अब आपको सीखना पड़ेगा कि हम लोग फंक्शन किस तरह से बनाते हैं, क्योंकि फंक्शन ही तो वो है जिनको मैं पब्लिक बनाने वाला हूं। और फंक्शन का मैं क्या करूंगा, फंक्शन को यहाँ पर इस पी का यूज करके कॉल कर लूंगा, और फंक्शन को कॉल करूंगा तो फंक्शन के अंदर हम कुछ इस तरह से कोडिंग करेंगे कि हमारे इन वेरिएबल्स में वैल्यू चली जाए। ओके, तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि हम लोग ऑब्जेक्ट किस तरह से बनाते हैं। मेन मोटिव था आपको ये समझाना कि ऑब्जेक्ट किस तरह से बनाना है। और ये तो हमने पिछले ही वीडियो में देखा था कि इनको हम कब क्लास के बाहर से एक्सेस कर पाएंगे, कब नहीं कर पाएंगे। अगर ये पब्लिक है तब हम क्लास के बाहर से एक्सेस कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, है ना। तो इसीलिए हमने देखा था कि हम लोग फंक्शन को पब्लिक हमेशा बनाते हैं, है ना। तो अपने अगले वीडियो में हम लोग फंक्शन का कॉन्सेप्ट समझेंगे और फंक्शन का कॉन्सेप्ट समझने के बाद हम लोग क्लास व्लास बनाएंगे और उसमें जो हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे उनमें हम वैल्यू को रखेंगे और भी आगे डिटेल में समझने वाले हैं। तो हो सकता है कि जो पिछला वीडियो था और ये वाला वीडियो आपको थोड़ा कम समझ में आया हो, तो अभी अगर आपको थोड़ा कम भी समझ में आया है तो बस एक बार आपको वीडियो को देखना है, इसके बाद इसका अगला वाला वीडियो देखना है जिसमें मैं फंक्शन को एक्सप्लेन करूंगा और उसके बाद जो मैं प्रैक्टिकल करूंगा तब आपको डेफिनेटली बहुत अच्छी तरह से समझ में आने वाला है। Thank you.